आगामी दीपावली के पर्व के लेकर durg में फटाखा दुकानें पूरी तरह से तैयार, वहीं बाजारों में अवैध रूप से फटाखा बिक्री होने से नाराज फटाखा व्यवसायी ने पुलिस प्रशासन से लगाई गुहार।
durg के गवर्नमेंट स्कूल ग्राउंड में दीपावली को लेकर फटाखा दुकानें पूरी तरह से सजकर तैयार है, जिसके चलते इस वर्ष durg फटाखा व्यापारी संघ द्वारा 22 दुकानें लगाई गई हैं, जिसमें विभिन्न किस्म के फटाखे और बच्चों के लिए आकर्षक दिवाली आइटम मौजूद हैं। इसके साथ ही शहर के विभिन्न जगहों पर त्योहारी सीजन में अवैध रूप से बिक्री होते फटाखों को लेकर फटाखा संघ ने अपनी नाराजगी जताते हुए durg पुलिस प्रशासन से गुहार लगाई है। गौरतलब है कि प्रतिवर्ष durg फटाखा व्यापारी संघ द्वारा लोगों की सुविधाओं को देखते हुए स्कूल प्रांगण में अपनी दुकान सजाता है, मगर शहर में अवैध रूप से बीच बाजार में बिक्री करने वालों पर किसी तरह से कोई कार्रवाई न होने से नाराज व्यापारी अब खामोशी से अपना व्यवसाय कर रहे हैं। वहीं अब देखना होगा कि इस वर्ष भी इन व्यापारियों की नाराजगी बढ़ती या कम होती है।
durg शहरवासियों को दीपावली की अनंत अनंत शुभकामनाएँ। उनके जीवन में लक्ष्मी धन वैभव पर्याप्त प्रचुर मात्रा में प्राप्त हो। और दूसरी बात, जहाँ तक फुटकर संघ का व्यापार है वो दिन ब दिन निचले स्तर पर जा रहा है। दुकानें पहले कभी सौ लगा करती थी, आज बाईस तेईस दुकानें लग रही हैं। कारण ये है कि अवैध रूप से शहर के अंदर शासन प्रशासन से बार-बार अनुरोध हो रहा है, फिर भी अवैध रूप से लोग फटाखा बेच रहे हैं। और उससे क्या हो रहा है कि लोग जा रहे हैं बाज़ार में और बहुत ऊंचे दाम में वो फटाखा बेच रहे हैं और लोग अपना अन्य सामान लेने जा रहे हैं, वहीं पे कुछ मात्रा में फटाखा लेके आ रहे हैं, जिससे हमारा व्यापार बुरी तरीके से प्रभावित हो रहा है, दिन ब दिन निचले स्तर पर जा रहा है। दूसरी बात है, वो बीच बाज़ार में बेच रहे हैं, सुरक्षा के कोई साधन जो शासन ने निर्धारित कर, कर रखे हैं वो कुछ उपाय वो करते नहीं, और हम यहाँ पर पूरा उपाय कर कर यहाँ पर फटाखा सुरक्षित रूप से बेचते हैं। शासन प्रशासन से लाइसेंस और जितने उनके मापदंड हैं सबको हम पूरा करते हैं, जबकि अवैध फटाखा वाले एक भी मापदंड पूरा नहीं। हम चाहते हैं शासन से कि जैसे माता-पिता अपने बच्चों का ध्यान रखते हैं, वैसे ही हम उनके अधीन हैं। शासन प्रशासन से ही अपेक्षा करते हैं कि हमारे व्यापार के इस गिरते हुए क्रम में सहयोग करते हुए उनको अवैध फटाखा बेचने का जो कार्य कर रहे हैं उनको तुरंत प्रभाव से बंद किया जाए। और साथ ही उनको हम आमंत्रित भी करते हैं कि हमारे ग्राउंड में आइए और नियम से शासन प्रशासन को जो पैसा जाता है लाइसेंस का, वो उसको पूरा करते हुए यहाँ पर वो दुकान लगाएं, हम उनका स्वागत करते हैं।
व्यापारी संघ द्वारा गवर्नमेंट स्कूल के मैदान में बाईस दुकानें लगाई गई है।
जो हम लोगों ने मतलब शासन प्रशासन के निर्देश अनुसार पूरे लाइसेंसधारी यहाँ पर दुकान लगाते हैं और हमें शासन प्रशासन का सहयोग हम हर साल मांगते हैं, लेकिन हमें भरपूर सहयोग नहीं मिलता। जो फुटकर बाज़ार में जो फटाके बिकते हैं भीड़ भाड़ इलाकों में, जैसे हटरी बाज़ार हो गया, पन्ना स्वीट के पास इंदिरा मार्केट हो गया, वो अवैध रूप से संचालित करते हैं। कल को अगर शहर में कोई दुर्घटना घटती है तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? मैं प्रशासन से ये अनुरोध करता हूँ कि हमारा सहयोग करें और वो दुकानों को बंद कराएँ।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.